नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Accountax Solutions में। आज मैं आपको बताऊंगा how to use find formula in Excel. जी हाँ दोस्तों, excel में फाइंड फार्मूला कैसे यूज़ करते हैं और इसका यूज़ क्या होता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। Let's start. दोस्तों सबसे पहले हमने एक excel शीट बनाई हुई है, वो ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने आपको ये एक शीट बनाई हुई है फाइंड फार्मूले की, कि फाइंड फार्मूला कहाँ यूज़ होता है और किस किस तरीके से यूज़ होता है। तो दोस्तों फाइंड फार्मूला इतने तरीके से यूज़ होता है। यहाँ पर दोस्तों हम पहले देख लेते हैं इक्वल टू फाइंड ब्रैकेट शुरू। दोस्तों फार्मूला हमेशा इक्वल से स्टार्ट होता है और इक्वल फाइंड ब्रैकेट शुरू। ब्रैकेट के बाद दोस्तों आपको कंडीशंस लगानी होती है जो फॉर्मूले में दी होती है। पहला फाइंड टेक्स्ट। फाइंड का मतलब ही हो गया दोस्तों कोई चीज़ ढूंढना। अब मान लीजिए मेरे को हेलो में से कोई एक वर्ड ढूंढना है, वो कौन सी पोजीशन पर है। तो फाइंड टेक्स्ट में मान लीजिए मैं एल ढूंढता हूँ, यहाँ पर मैंने लिख दिया एल। दोस्तों अगर हम कोई भी वैल्यू ढूंढने के लिए सर्च कर टाइप करते हैं तो वो कोलन में लिखी जाती है, कोलन एल कॉमा। उसके बाद विद इन टेक्स्ट, मतलब कहाँ पर ढूंढनी है, हमें इस रेंज में ढूंढनी है, कॉमा। स्टार्टिंग नंबर कहाँ से ढूंढनी है, मान लीजिए मेरे को एल ढूंढना है स्टार्टिंग से, मतलब 1 से, 1 ब्रैकेट बंद। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने ये फॉर्मूला लगाया था, लेकिन इसको एंटर करते ही ये एरर दिखा रहा है कि यहाँ पर ये कोई वैल्यू नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि हमने फॉर्मूला गलत डाला है, लिखा है, लेकिन इसके अंदर कोई मिस्टेक कर दी है। तो सबसे पहले देखते हैं इक्वल टू फाइंड, ये ठीक है। उसके बाद फाइंड टेक्स्ट, हमें ढूंढना क्या है वो यहाँ लिखना है। तो दोस्तों हमने लिखा एल, लेकिन हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पर कैपिटल एल नहीं है। देखिए यहाँ पर हमारा स्मॉल में एल है, तो हम क्या करेंगे, इसको स्मॉल लेटर में एल लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों विद इन टेक्स्ट रेंज हमने दी हुई है सही। उसके बाद स्टार्टिंग नंबर कि किस पोजीशन से शुरू करना उसे फाइंड करना, तो नंबर 1 से, फर्स्ट करेक्टर से एंटर करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो एल करेक्टर है वो कौन से नंबर पर है, 3 नंबर पर। और दोस्तों अगर मान लीजिए, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर यहाँ पर भी एल लिख देते हैं। और अब मान लीजिए मेरे को थर्ड एल सर्च करना है तो हम क्या करेंगे, पोजीशन नंबर स्टार्टिंग नंबर जो है वो चेंज कर देंगे फ्रॉम 4, सॉरी 4 नहीं 5। तो 5 के बाद जो है हमारा एल कहाँ पे है, 6 पोजीशन पर, क्योंकि 4 पे तो ऑलरेडी एल है तो वो 4 ही शो करेगा। तो 5 पे हमारा एल नहीं है तो 5 के बाद जो एल होगा उसकी पोजीशन यहाँ पर दिखा देगा। तो ये हमारा 6 नंबर पर एल है। अब फाइंड फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं 2 वेज में। फर्स्ट है दोस्तों कि आपको कोई लेटर ढूंढना है, वो पहली पोजीशन पे जहाँ पे भी होगा वो आपको शो कर देगा। अगर मान लीजिए आपको पोजीशन चेंज करके रिजल्ट ढूंढना है तो आपको वहाँ पर क्या होगा, जो हमारी थर्ड कंडीशन होती है फॉर्मूले के अंदर स्टार्ट नंबर, तो वो आपको वहाँ पर डालनी होगी स्टार्ट नंबर कौन सा है। स्टार्टिंग नंबर हमारा फोर्थ है, फिफ्थ है, फिफ्थ के बाद में एल कहाँ पर आता है तो वो पोजीशन आपको शो कर देगा। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमने क्या ढूंढा, ए ढूंढा है। अब ए तो दोस्तों स्टार्टिंग में भी है, थर्ड कैरेक्टर पे भी है, तो हमने यहाँ पर क्या डाला, 6 कैरेक्टर के बाद, 6 कैरेक्टर मीन्स हमारा विलियम्स में ए कहाँ पर है, एलन में हमें ढूंढना नहीं है, एलन के 4 स्पेस 5 कैरेक्टर W 6 हो गया, मतलब विलियम्स से स्टार्ट करेंगे तो ए कैरेक्टर कहाँ पे आता है, तो विलियम्स में क्या नंबर पे आएगा, 4 इसके हो गए, एक स्पेस हो गया और 6 यहाँ पर आ गए, तो वो टोटल 11 नंबर पर है। उसके बाद दोस्तों मैंने एरर का आपको बता ही दिया है कि एरर यहाँ पर हमारी क्यों आ रही है, क्योंकि ये देखिए जैसे हमें यहाँ पर हम सर्च कर रहे हैं टी, जबकि उस वैल्यू के अंदर वो लेटर है ही नहीं, या फिर वो लेटर हम मान लीजिए यहाँ पर जैसे मान लीजिए कैपिटल एस डाल देते हैं, तब भी ये आंसर यहाँ पर रॉन्ग होगा, क्योंकि हमारे में कैपिटल एस तो है ही नहीं। हाँ, अगर हम यहाँ पर स्मॉल डाल देते तो आंसर आपका सही आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप फाइंड फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। फाइंड फॉर्मूले के अंदर दोस्तों मैंने आपको बताया सिंटेक्स क्या होता है, इक्वल टू फाइंड, पहले तो आएगा आपका लेटर टू लुक फॉर, मतलब हम कौन सा लेटर उसमें सर्च कर रहे हैं। उसके बाद टेक्स्ट टू लुक इनसाइड, मतलब वो लेटर किस टेक्स्ट के अंदर सर्च कर रहे हैं उसकी रेंज। उसके बाद आएगा स्टार्ट पोजीशन, कि भाई किस नंबर से आपको टेक्स्ट सर्च करना है। तो thank you दोस्तों आज की वीडियो के लिए। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.